Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग infectious disease जो हम लोग पढ़ रहे थे आ, अपना pharmacotherapeutics में, उसमें आज हम लोग लेने वाले हैं चैप्टर नंबर सिक्स, यानी कि लेक्चर नंबर सिक्स सॉरी, जहां पढ़ने वाले हैं malaria. तो malaria के बारे में आप सब लोग जानते हैं, प्लस malaria के एक साइकिल अगर आप लोग फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री में एंटी मलेरियल ड्रग्स को पढ़ चुके हो तो वहां मैंने malaria की एक साइकिल समझाई थी। पढ़ चुके हो कि नहीं पढ़ चुके हो? खैर, जो लोग पढ़ चुके हैं उनको वो malaria की साइकिल यहां काम आएगी, और जो लोग नहीं पढ़े हैं वो लोग यहां पर इसको सीख लेंगे। Infectious disease फैलती है ना एक से दूसरे में, ठीक है। तो malaria की बात करें, बहुत ज्यादा चीजें इसमें नहीं है, हम सब malaria के बारे में जानते हैं, उसके चार कॉजेटिव एजेंट के बारे में भी जानते हैं, ठीक है। मेनली यहां पर दिक्कत क्या आएगी, उसकी साइकिल समझनी है हमको, ठीक है। तो malaria क्या है सबको पता है। Malaria malaria is an acute, acute मतलब तीव्र, एकदम बहुत तेजी से आता है। फेब्राइल इलनेस, फेब्राइल मतलब फीवर, फेब्राइल मतलब फीवर आता है। फेब्राइल इलनेस है ऐसी बीमारी जिसमें फीवर बहुत तेज आता है। कॉज्ड बाय प्लास्मोडियम पैरासाइट। देखो प्लास्मोडियम इसका क्या है, इसका जीनस हो जाएगा। उसके बाद चार इसकी वैरायटी आती है, ठीक है, स्पीसीज आती है, उसके बारे में बात करेंगे, ठीक है। प्लास्मोडियम पैरासाइट है which are spread to people through the bites of infected female Anopheles mosquito. याद रखेंगे फीमेल एनोफिलेस मॉस्किटो, है ना। कुछ लोग मजाक बनाते हैं कि फीमेल काट रही है, ठीक है। एक्चुअली इसका रीजन क्या होता है कि जो फीमेल है एनोफिलेस जब प्रेग्नेंट हो जाती है तो उनको अपने बच्चों के लिए जो सबसे अच्छा चीज होती है वो होती है ब्लड, उनकी परवरिश के लिए। तो इसीलिए वो खून को क्या करती है, चूसती है आकर के, जिससे कि बच्चों की जो परवरिश हो जाए वो अच्छे से हो जाए। अदरवाइज उसको कोई जरूरत नहीं है, ये लोग बाहर दूसरी चीजों पे भी डिपेंड रह सकते हैं। खैर आगे आते हैं। There are five parasite species, ये याद रखने वाली चीजें हैं। Causes malaria in human, human में पांच वैरायटी होती हैं, and two of these species Plasmodium, P मतलब Plasmodium falciparum and Plasmodium vivax pose the greatest threat, इनकी वजह से सबसे ज्यादा दिक्कत आती है। Then Plasmodium falciparum is the deadliest, अगर ये फैल्सीपेरम हो गया तो ज्यादातर मौतें हो जाती हैं, ठीक है। लेकिन अब क्योर है इसका malaria parasite and the most prevalent on the African continent, और यही सबसे ज्यादा अफ्रीका में फैला हुआ है। P vivax is the dominant malaria parasite in most country outside the sub Saharan Africa. Generally P vivax होता है, ठीक है। पी फैल्सीपेरम याद रखेंगे, क्या याद रखेंगे, पांच वैरायटी हैं। पी फैल्सीपेरम डेडलीएस्ट, सभी कैटेगरी में से ये सबसे घातक है। सही टाइम पे इलाज ना मिला तो इंसान गया फिर, ठीक है। बात बाकी इसमें कुछ खास था नहीं, ठीक है। एटियोलॉजी की बात करें तो ऑब्वियसली बात है, व्हेन ए मॉस्किटो बाइट, जब एक मच्छर काटता है, समवन हु हैज malaria, जिसको कि malaria है, ठीक है। मच्छर नॉर्मल किसी इंसान को काटे फिर दूसरे इंसान को काट ले, कोई फर्क नहीं है। लेकिन जिसको malaria है जब उसको काटता है, द मॉस्किटो बिकम्स इन्फेक्टेड। वो मॉस्किटो क्योंकि जब ब्लड चूसता है उसके अंदर उसके क्या होते हैं, कीटाणु चले जाते हैं। कीटाणु मैं समझाने के लिए बता रहा हूं, अदरवाइज उसको एक खास नाम दिया जाता है, ठीक है। वो जो इन्फेक्टेड ब्लड होता है उसके अंदर उसके एक तरह से समझ लो जो अंडे होते हैं वो चले जाते हैं किसके अंदर, मच्छर के अंदर। फिर वही मच्छर जब दूसरे को काटता है तो वो दूसरे इंसान के अंदर चले जाते हैं, फिर वो अंडे उसके अंदर फूटते हैं, पनपते हैं, वगैरह वगैरह, इस टाइप से समझाने के लिए बता रहा हूं मैं, ठीक है। साइकिल समझेंगे अभी डिटेल में। Mosquito becomes infected when that mosquito bites someone else, जब वो किसी और को काटेगा, it transfer a parasite to the other person, और इस तरीके से पैरासाइट दूसरे में ट्रांसफर हो जाता है। ब्लड स्ट्रीम, ठीक है, पर दूसरे पर्सन की ब्लड स्ट्रीम यानी खून में चला जाता है। देयर, वहां पर द पैरासाइट मल्टीप्लाई, वहां पर पैरासाइट क्या करता है, मल्टीप्लाई करता है। There are five types of malaria parasites that can infect human. पांच टाइप के हैं, ऊपर जब मैंने जैसे बात किया था। तो स्पीसीज क्या है, प्लास्मोडियम, ये सिंगल सेल पैरासाइट होते हैं। और उसकी वैरायटी की बात करें तो प्लास्मोडियम फैल्सीपरम या पी फैल्सीपरम, प्लास्मोडियम मलेरिया या पी मलेरिया, प्लास्मोडियम वाइवैक्स या पी वाइवैक्स, प्लास्मोडियम ओवेल और पी ओवेल, या प्लास्मोडियम नोलेसी और पी नोलेसी, ठीक है। बात समझ में आ गई। तो ये पांच तुम्हें याद रखने हैं, जिसके अंदर वाइवैक्स, ओवेल, फैल्सीपेरम, malaria, चार तो बड़े कॉमन है, नोलेसी कम सुना होगा, लेकिन तब भी हमें पांच ही ध्यान रखने हैं, ठीक है। ये होगी इसकी क्या एटोलॉजी। एटोलॉजी की बात बात करें अगर हम लोग पैथोजेनेसिस की, किसकी बात करें, पैथोजेनेसिस की। तो पैथोजेनेसिस में मैं यहां से इस पैथोजेनेसिस में अपना वही पुराने वीडियो का पार्ट ऐड करूंगा अभी, ठीक है ना, वही सेम चलेगा। जिन बच्चों ने वो देख रखा है, याद कर रखा है तो पर्याप्त है, अदरवाइज उसको मैं यहां ऐड कर रहा हूं डिटो सेम, जिससे कि आपको कोई भी कंफ्यूजन ना आ रहा है कि मैंने वहां कुछ और बता दिया, यहां कुछ और बता दिया। वही सब कुछ जो वहां बताया था, वही डायग्राम, सारी चीजें सारी चीजें यहां पर है। अब इस वीडियो को मैं यहां पर ऐड करता हूं, आप लोग उसको देखो, ओके।
तो देखते हैं यहां पर एंटी मलेरिया। सबसे पहले हम समझेंगे malaria की साइकिल को। देखो बच्चों, थोड़ा सा malaria के साइकिल को समझने की कोशिश करते हैं हम लोग, क्या है malaria के साइकिल। शुरुआत करेंगे हम लोग यहां से, शुरुआत करेंगे हम लोग यहां से। ये रहा सबसे पहला स्टेप, ये आया मच्छर और मच्छर ने काट लिया, खच। अच्छा, मच्छर के डंक में, मच्छर का डंक पाइप जैसा होता है, कैसा होता है, पाइप जैसा, ऐसे घुसा देगा अंदर और अपने जब घुसा देता है, क्योंकि हमारा ब्लड क्या कर जाता है, क्लॉट जम जा, क्लॉट बन जाता है। क्लॉट में समझते हो, ब्लड जम जाता है थोड़ी देर में, और अगर ब्लड मच्छर के पेट में जाके जम गया तो मच्छर की डेथ हो जाएगी, या वो सक कर रहा है, सक करते करते उसके डंक में जम गया तो वो आगे खाने लायक नहीं बचेगा। तो उसके डंक में अपने साथ वो मच्छर अपना सलाइवा, अपना थूक छोड़ता है, ठीक है ना। वो थूक के अंदर एक केमिकल होता है जो इस ब्लड को जमने नहीं देता है। अच्छा, ब्लड सक कर रहा है, साथ में थोड़ा, थोड़ा सा उसने थूक भी छोड़ दिया है, वो जो थूक होता है उसी को, थूक जो वहां पे इकट्ठा हो जाता है ना, उसको खत्म करने के लिए, उस सलाइवा को खत्म करने के लिए हमारी बॉडी आके अटैक करती है, तो वहां फिर खुजली होने लगती है। क्लियर है? बट ये जो मच्छर ने जो सलाइवा छोड़ा, उस सलाइवा के अंदर कुछ मच्छर के अंदर, वो मच्छर भी कौन से होते हैं, फीमेल्स होती हैं। कौन सी होती हैं, फीमेल्स। अच्छा, क्या मेल्स नहीं काटते हैं क्या? देखो मेल्स, फीमेल्स को क्यों काटना पड़ रहा है और मेल्स क्यों नहीं काटते हैं? तो देखो जो फीमेल होती हैं जब प्रेग्नेंट होती हैं तो उनको अपने बच्चों के लिए ना ह्यूमन का ब्लड चाहिए होता है, जो कि काफी उनके लिए क्या होता है, फायदेमंद होता है। तो आकर के ह्यूमन ब्लड को काटने की कोशिश करती हैं, ह्यूमन को काटती हैं और ब्लड को सक करती हैं। खैर आगे आते हैं। जैसे ये काटता है तो इसके सलाइवा, मैंने कहा ना सलाइवा छोड़ा है ताकि ब्लड जमे नहीं, उस सलाइवा में एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म मौजूद होता है जिसको हम लोग बोलते हैं स्पोरोजॉइट। क्या कहते हैं? स्पोरोजॉइट, ठीक है ना। वो स्पोरोजॉइट जाकर के सबसे पहले ब्लड से होता हुआ होता हुआ कहां पहुंचता है? लीवर में। सबसे पहले लीवर में पहुंचेगा। लीवर के अंदर जाकर के जो हेपाटोसाइट लीवर के सेल्स होते हैं, हेपाटोसाइट क्या है, कुछ और नहीं है, लीवर सेल्स होते हैं। इस सेल्स को जाकर के क्या करेगा, इन्फेक्ट करेगा, इस सेल्स पे अटैक करेगा। इस सेल के अंदर जाकर के फिर वो क्या करेगा, इस सेल को कन्वर्ट कर देता है धीरे से साइजो साइजोंट में। किसमें कन्वर्ट करता है? साइजोंट में। साइजोंट कुछ और नहीं है, साइजोंट एक सेल होता है जिसके अंदर मल्टीपल, ये जो स्पोरोजॉइट गया है वो अपना डिवीजन करता है, एसेक्सुअली डिवाइड होगा। कैसे होता है? एसेक्सुअली डिवाइड होगा और इस पूरे सेल के अंदर ढेर सारे जो साइजोंट होते हैं वो भर जाते हैं, पूरे सेल के अंदर साइजोंट भरे हुए हैं। फिर ये सेल क्या करेगा, फटेगा। ये सेल जब फटता है तो इसके अंदर से ढेर सारे देख सकते हैं हम लोग, ये क्या हो रहे हैं, ये रिलीज हो गए हैं। ये ये जब लीवर से रिलीज हो जाते हैं, साइजोंट जब रिवर से, लीवर से रिलीज हो जाते हैं, लीवर से निकलते हैं, अगले ही पल जाकर के अरिथ्रोसाइट यानी कि रेड ब्लड सेल को जाकर के क्या करते हैं, इन्फेक्ट करेंगे। रेड ब्लड सेल पे अटैक करते हैं, रेड ब्लड सेल के अंदर जाकर के ये एक रिंग टाइप का स्ट्रक्चर बन जाता है, ठीक है। रिंग टाइप का स्ट्रक्चर बनाने के बाद ये किसमें बदल जाते हैं, ट्रोफोजॉइट। ट्रोफोजॉइट वो स्टेज होती है जिसके अंदर ये ट्रोफोजॉइट आगे जाके फिर से किसमें बदलता है, साइजोंट बदलता है। साइजोंट अपने अंदर क्या करेगा, एसेक्सुअली डिवाइड होकर ढेर सारे और माइक्रो ऑर्गेनिज्म बनाता है, जिनको हम लोग क्या बोलते हैं, मीरोजॉइड्स कहते हैं। क्या कहते हैं, मीरोजॉइड्स। अच्छा, जब ये ये ऊपर क्या आरबीसी है, ये आरबीसी जब फटती है, ठीक है ना, इसके अंदर ढेर सारे मीरोजॉइड निकलते हैं और इसके अंदर से केमिकल निकलता है हेमोजॉइड नाम का। वो केमिकल जब निकल करके ब्लड में आता है तब लगती है हमको क्या, ठंड और कपकपी, उस केमिकल की वजह से, ठीक है। अब ये मीरोजॉइड फिर ब्लड में आ गए, फिर ये और ब्लड को इन्फेक्ट करेंगे, ये साइकिल इनकी हमारी बॉडी में चलती रहती है। बात समझ में आ रही है? अब इसको भूल जाएं तो ये ढेर, ये रेड ब्लड सेल के ऊपर अटैक करते जाएंगे और क्या होगा, रेड ब्लड सेल हमारी बॉडी में धीरे धीरे कम होने लगते हैं अगर टाइम पे क्योर ना किया जाए। इसी समय पे होता क्या है, कुछ जो रिंग शेप वाले ये होते हैं ये कुछ डिफरेंशिएट हो जाते हैं। डिफरेंट मतलब कुछ ये रिंग शेप वाले जो आरबीसी होती है जिनको साइजोन ने इन्फेक्ट किया हुआ है, ये डिफरेंशिएट होकर के गैमेट्स में बदल जाते हैं।
ठीक है ना। एक हमारे पास क्या आएगा, मेल, और एक क्या आ जाता है, फीमेल। ये गैमेट्स में बदल गया और इधर ये साइकिल चलती रहती है, कुछ गैमेट्स में बदल गया, इधर ये साइकिल चलती जा रही है। अब देखो क्या हुआ, कहानी समझ में आई। अब अगली बार फीमेल मॉस्किटो ने फिर से आके काटा, जब फिर से काटा और ब्लड को खींचा तो ये गैमेट्स जा करके इसके ब्लड के साथ सक करके इस मच्छर के अंदर वापस चले गए। गैमेट्स, दीज आर गैमेट्स, ठीक है ना। ये क्या हो गया, इसके अंदर वापस चले गए। अब जब ये इसके अंदर वापस चले जाते हैं तो ये गैमेट जो मेल होता है मच्छर के पेट के अंदर जाकर के मेल माइक्रो गैमेट में बदल जाता है, फीमेल मैक्रो गैमेट में बदल जाता है, और ये दोनों आपस में फ्यूज कर जाएँगी, फर्टिलाइज कर जाती हैं और किसमें बदल जाती हैं, जाइगोट में, ठीक है। जाइगोट के बाद ये एक खास तरह का स्ट्रक्चर लंबा खींच जाती हैं और क्या बन जाती हैं, उकाइनेट। और उकाइनेट थोड़ा सा बड़ा होता है और इसके अंदर बहुत सारे ऊसिस्ट बनते हैं, ठीक है ना। ये ऊसिस्ट रप्चर होकर के अपने अंदर से क्या रिलीज करते हैं, स्पोरोजॉइट। ये क्या रिलीज हुए हैं, स्पोरोजॉइट। ये स्पोरोजॉइट जा करके वापस से मतलब गट, ये गट से मतलब पेट से निकल करके ये, अ, स्पोरोजॉइट जा करके मच्छर के सलाइवरी ग्लैंड, जहां सलाइवा थूक वाली जो ग्लैंड होती है उसमें जाकर के स्टोर हो जाते हैं। बात समझ में आ रही है? अच्छा, बात समझना, मच्छर के गैमेट्स बनने के लिए ह्यूमन का ब्लड चाहिए होता है, यानी कि मच्छर की ये वाली साइकिल ह्यूमंस के अंदर होगी और फर्टिलाइजेशन ये ह्यूमन के अंदर नहीं हो सकता। क्यों? ह्यूमन की बॉडी का टेम्परेचर ज्यादा होता है, उसको थोड़ा सा कम टेम्परेचर चाहिए होता है, तो ये फर्टिलाइज यहां करेंगे ही नहीं, किसी कीमत पर फर्टिलाइजेशन नहीं कर सकते, सर्वाइव नहीं कर पाएंगे। तो मच्छर वापस से खींच लेता है और ये वापस आ गया मच्छर के अंदर। इस तरीके से हमने देखा malaria का जो पैरासाइट है, इस प्रोजेक्ट देखना जैसे छोड़ा, malaria का जो पैरासाइट है वो उसको अपनी पूरी साइकिल यानी कि अपनी पूरी लाइफ कंप्लीट करने के लिए एक तो मच्छर की जरूरत है, दूसरा इंसान की बॉडी की जरूरत है, ठीक है। तो हम लोग कहते हैं कि malaria के दो होस्ट होते हैं, एक के ऊपर असर दिखाती है, मच्छर के ऊपर असर नहीं दिखाएगा। ये मच्छर के अंदर सिर्फ अपने आप को सलाह साइकिल पूरी करनी है, फर्टिलाइजेशन करना है, वापस से आके इंसान के ऊपर अटैक करेगा, अपना ग्रोथ करता है। ये बात समझ में आ रही है? ठीक है। अब इसी चीज को हम लोग थोड़ा सा यहां देख लेते हैं, malaria साइकिल क्या कहना चाह रहा है ये। The malaria cycle, the malaria parasite, ठीक है ना, पैरासाइट। अच्छा, malaria पैरासाइट, ये पैरासाइट कौन से होते हैं? ये पैरासाइट जो है इनकी कैटेगरी है प्रोटोजोन्स। क्या बोलते हैं इनको हम लोग? प्रोटोजोआ, सुना है नाम? ये प्रोटोजोन्स होते हैं। खैर जिनको नहीं पता कोई बात नहीं, जस्ट मैंने बता दिया, याद रखने की जरूरत नहीं है। The malaria parasite life cycle involve two host. अब ये बात समझ में आ रही होगी, दो होस्ट चाहिए होते हैं, ठीक है। अच्छा, अभी यहाँ पे एक चीज और आएगी, जो ये साइजोन्ट, मीरोजॉइड, ये सब जो चीजें हैं ना, ये याद करने वाली हैं। क्यों? जब हम इसके मोड ऑफ एक्शन में थोड़ा थोड़ा जिक्र आया करेगा तब यहां पर इन टर्म का इस्तेमाल हुआ करेगा, ठीक है। दो होस्ट चाहिए, एक मच्छर एक इंसान। ड्यूरिंग अ ब्लड मील, ब्लड का मील, मील मतलब खाना, जब ब्लड खाता है कौन, मच्छर। अब malaria इन्फेक्टेड फीमेल, जिसके अंदर malaria मौजूद है, female Anopheles mosquito, inoculate sporozoites. Inoculate मतलब कोई चीज किसी के अंदर डाल देना, कोई चीज किसी के अंदर डाल देना, तो इनोकुलेट कर दे रही है। ये जो फीमेल, आ, मॉस्किटो है ये इनोकुलेट कर दे रही है स्पोरोजॉइट्स को ह्यूमन बॉडी के अंदर डाल दे रही है, ठीक है ना, इनटू द ह्यूमन होस्ट। अब ये इसने क्या कर दिया है, स्पोरोजॉइट्स को ह्यूमन के अंदर डाल दिया है। स्पोरोजॉइट्स का मतलब क्या है, a motile spore like stage in the life cycle of some parasitic sporozoans like malaria. Move करने की क्षमता होती है इसके अंदर और स्पोर जैसे होते हैं, स्पोर कह सकते हो छोटे छोटे दाने टाइप के इस टाइप से, ठीक है ना, स्पोर टाइप के रहते हैं, स्पोर लाइक स्टेज होती है। और क्योंकि मूव कर सकते हैं तो जू, जू जो वर्ड आता है ये बच्चों आता है, जू वर्ड आता है एनिमल्स, जू मतलब एनिमल जो चल फिर सकते हैं। बात समझ में आ रही है? तो ये मेरे पास क्या आ गया, स्पोरोजॉइट्स हो गए, ठीक है। आगे आते हैं, क्या कह रहा है ये, स्पोरोजॉइट्स जो होते हैं क्या होते हैं, मोटाइल, मोटाइल मतलब मूव करने की क्षमता होती है, होती है इसके अंदर स्पोरोजोन्स, ठीक है ना, in some parasitic sporozoans, okay. अब आते हैं that is typically the infective agent. यही क्या होता है, इन्फेक्टिव एजेंट है, जो इन्फेक्शन फैलाएगा वो यही होता है, ठीक है। इंट्रोड्यूस इनटू अ होस्ट, जो कि होस्ट के अंदर इंट्रोड्यूस हुआ है। इन्फेक्ट लिवर सेल्स, ये क्या इन्फेक्ट कर रहा है, लिवर सेल्स। यहाँ पे लिवर सेल्स जिनको हमने हेपेटोसाइट कहा है, इनको जाकर के क्या कर दे रहा है, ये इन्फेक्ट कर दे रहा है। क्लियर है बातें? Okay. There the sporozoites mature, there मतलब यहां जाकर के लिवर सेल के अंदर जाकर के स्पोरोजॉइट्स मैच्योर हो रहे हैं, बड़े हो जाते हैं इनटू साइजोन्ट्स। साइजोन्ट्स जो उनकी मैच्योर स्टेज होती है उसको हम लोग क्या कहते हैं, साइजोन्ट्स कहते हैं। A cell that divide by schizogony multiple fission, एक ऐसे सेल्स जो मल्टीपल फिजन, बहुत सारे फिजन, मल्टीपल फिजन सुना ना, अमीबा में, अमीबा के अंदर पाया जाता है, एक बाइनरी फिजन होता है और एक मल्टीपल फिजन होता है, ठीक है ना। तो मल्टीपल फिजन करके सेल के अंदर बार बार डिवाइड कर करके कर करके बहुत सारे साइजोन्ट्स ये बना लेता है, ठीक है, to form daughter cell, okay है ना। एक सेल दो में टूट गया, फिर ये दो में और टूटा, अच्छा ये हो गया बाइनरी फिजन, एक सेल दो में टूट रहा है। अगर एक सेल कईयों में टूट जाए तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, मल्टीपल फिजन, ठीक है। अब क्या कह रहा है, द साइजोन्ट्स रप्चर, साइजोन्ट्स फूट जाएगा, ये पूरा साइजोन्ट बना हुआ था फूट जाएगा, एंड रिलीज मीरोजॉइड्स, अपने अंदर से ये क्या निकाल दे रहा है, दीज आर मीरोजॉइड्स। ये क्या है जो इसके अंदर से निकल रहे हैं उनको क्या नाम दिया गया है, मीरोजॉइड्स। मीरोजॉइड्स क्या है, आ स्मॉल अमीबॉइड, अमीबा जैसा दिखने वाला स्पोरोजोन्स ट्रोफोजॉइट, ठीक है ना, अमीबा जैसा दिखने वाला एक ट्रोफोजॉइट है, प्रोड्यूस्ड बाय साइजोगेनी, जो मल्टीपल फिजन से पैदा हुआ है, that is capable of initiating a new sexual और एसेक्सुअल साइकिल ऑफ डेवलपमेंट। इसके अंदर क्षमता है, ये क्या करेगा, एसेक्सुअली, वापस से ये देखो यहां पर एक, फिर इसके अंदर बहुत सारे डिवाइड किए और फिर फट गया, फिर बहुत सारे निकल गए। यहां पर जो डिवीजन हो रहा है, ये जो साइकिल है ये एसेक्सुअल साइकिल है, बिना गैमेट्स के। और फिर ये यहां पर क्या बना रहा है, गैमेट्स बना रहा है, ये भी क्षमता है इसके अंदर। तो इसीलिए इसने कहा है इसको कि ये सेक्सुअल एंड एसेक्सुअल साइकिल दोनों करने की क्षमता रखता है। This initial replication in the liver is called ex erythrocytic cycle. अब देखो यहां पर एक टर्म आ गया, ठीक है, जब malaria का साइकिल पूछी जाती है, अभी अपने एग्जाम में नहीं पूछी जाएगी, ठीक है। एक्स एरिथ्रोसाइटिक, आरबीसी के बाहर ये साइकिल कहां घटी है, कहां घटना घटी है ये वाली, रेड ब्लड सेल के बाहर, तो इसको कहा गया है एक्स एरिथ्रोसाइटिक साइकिल, आरबीसी के बाहर की साइकिल है ये। मीरोजॉइट इन्फेक्ट आरबीसी, मीरोजॉइट ने क्या कर दिया, हमको दिख रहा है मीरोजॉइट ने क्या कर दिया है, आरबीसी को इन्फेक्ट कर दिया है, ठीक। देयर द पैरासाइट मल्टीप्लाइज, यहां पैरासाइट मल्टीप्लाई करेंगे asexually called the erythrocytic cycle. अब क्योंकि ये आरबीसी को इन्फेक्ट करके आरबीसी के अंदर अपनी साइकिल कर रहे हैं, तो इसका नाम क्या पड़ गया, erythrocytic cycle. The merozoite develop into ring stage, ये देखा हमने, मीरोजॉइट जो है डेवलप हो रहा है किसमें, रिंग स्टेज में। ये मीरोजॉइट रिंग स्टेज में डेवलप हो गया है, ठीक है, डेवलप इनटू रिंग स्टेज, ठीक है। ये साइकिल अपने कोर्स में नहीं है, परेशान नहीं होना, बट इसको समझोगे तो इंटरेस्टिंग मजा आएगा कि अच्छा ऐसा होता है, malaria होता तो किसी की बॉडी के अंदर ये सब चल रहा होता। और जब हम लोग दवाइयां इसके जो अभी ड्रग्स समझेंगे उसमें, उसमें बीच बीच में कुछ टर्म्स के नाम लूंगा तो खटाक से दिमाग में क्या करेगा, क्लिक कर जाएगा, ठीक है। आओ देखिए इसको आगे समझते हैं थोड़ा सा। रिंग स्टेज ट्रोफोजाइट द एक्टिव, अब देखो जो रिंग स्टेज ट्रोफोजाइट जो है, जो रिंग वाली बात कर रहा था मैं, ये एक्टिव होती है, फीडिंग यानी खा सकती है, मल्टीप्लाई कर सकती है of the most of protozoa. ज्यादातर प्रोटोजोआ का जो रिंग स्टेज होता है ये एक्टिव होगा, फीड करेगा, खाएगा, मल्टीप्लाई करेगा, ठीक है ना। ये स्टेज के अंदर तीनों क्वालिटी होती है। Some of them mature into schizonts, कुछ जाकर के आगे किसमें बदल जाते हैं, साइजोन्ट बदल जाते हैं, जो अंदर फिर ढेर सारे मीरोजॉइट्स बनाएंगे। क्लियर है? Okay. The schizont rupture, schizont फूटेगा, रिलीज मीरोजॉइट, ठीक है ना। साइजोन्ट फूटा, इसके अंदर ढेर सारे मीरोजॉइट्स निकल गए। क्लियर? आओ आगे चलें।
Some trophozoites differentiate into gametocytes. अब क्या होता है, कुछ ट्रोफोजॉइट्स डिफरेंशिएट हो जाते हैं, मतलब बदल जाते हैं। कुछ तो लगातार अगले आरबीसी के ऊपर अटैक करेंगे और ये साइकिल चलाते रहेंगे। कुछ गैमेटोसाइट में बदल जाते हैं अपने आप से, समय के साथ कुछ गैमेटोसाइट्स में बदल जाते हैं क्योंकि उसको अपनी लाइफ साइकिल पूरी करनी है, ठीक है ना। और गैमेटोसाइट में बदल गए। ड्यूरिंग अ ब्लड मील, जब मच्छर को वापस खाना खून का चूसने के लिए आती है, एन एनोफिलिस मॉस्किटो इंजेस्ट मतलब खा लेती है the male microgametes and female macrogametes, यानी कि यहां पे जो ये गैमेट्स थे इन दोनों गैमेट्स को ये उस खून के साथ वापस चूस लेती है। क्लियर है? Okay. Gametocyte beginning the sporogonic cycle. अब यहां पर स्पोरोगोनिक साइकिल स्टार्ट हो जाएगी मच्छर के अंदर, ठीक है। इन द मॉस्किटो, मॉस्किटोज के पेट के अंदर द माइक्रोगैमेट, जो मेल वाला था, माइक्रो मतलब मेल, पेनिट्रेट करता है, यानी कि फर्टिलाइजेशन कर देता है किसके साथ, मैक्रोगैमेट यानी कि फीमेल गैमेट के साथ, और क्या बना देगा, जाइगोट। सबको पता है स्पर्म और ओवम जब आपस में फ्यूज करते हैं तो क्या बनाते हैं, जाइगोट बनाते हैं। क्या बनाते हैं, zygote. Okay, the zygote become motile. ये जाइगोट कैसा होता है, चलने फिरने की अवस्था में होता है, एंड इलोंगेटेड, लंबा हो जाता है धीरे से, डेवलपिंग इनटू ऊकाइनेट। ये देखो ये किसमें बदल गया, ऊ का लंबा होकर के, और ये मोटाइल होता है, इसके अंदर चलने फिरने की क्षमता रहती है, और किसमें बदल जाता है, ये ऊकाइनेट बदल जाता है। द ऊकाइनेट्स इन्वेड, इन्वेड मतलब हमला करती है, द मिड गट, पेट के बीच वाले हिस्से को, उसकी दीवार पर, ठीक है, मॉस्किटो की, where they develop into oocyst, यानी कि पेट की जो बीच की दीवार होती है, पेट की जो परतें होती हैं, मिड गट बोला गया है, ठीक है, उसमें वॉल में जाकर के ये किसमें बदल जा रही है, ऊसिस्ट में। ये देखो ऊसिस्ट, ये रहा ऊसिस्ट, ये कहां हो रही प्रोसेस, उसके मिड गट में। कहां हो रही है, मिड गट में। क्लियर है? आगे देखते हैं। अब देखो the oocyst grow rupture and release sporozoite. यही ऊसिस्ट आगे जाकर के ग्रो हो जाएंगे, रप्चर करेंगे और क्या बना दिए, बहुत सारे स्पोरोजोइट्स बना दिए। कहानी समझ में आई? फिर ये स्पोरोजोइट्स आगे जाकर वापस इन्फेक्ट करेंगे, लेकिन उससे पहले स्टोर कहां होते हैं, देखो उसकी बातें लिखी हुई हैं, ठीक है। Oocyst grow rupture and release sporozoite which travel to the mosquito salivary gland. ये ट्रेवल करके कहां पहुंच जाते हैं, मॉस्किटो के सलाइवरी, जहां पे सलाइवा थूक निकलता है, उन ग्लैंड्स में जाके स्टोर हो जाते हैं। Inoculation of the sporozoites into a new human host, ठीक है ना, उसका इनोकुलेशन होना नए ह्यूमन होस्ट में, नए ह्यूमन में, परपेचुएट्स मतलब फलना फूलना, द malaria लाइफ साइकिल। ये malaria लाइफ साइकिल को क्या करती है, बढ़ाती रहती है। इस तरीके से ये पूरी कहानी होती रहती है।
देखा, ठीक है। तो जैसे मैंने बताया था कि सब कुछ वही है जो वहां समझाया था, बिल्कुल सारी चीजें पैथोजेनेसिस में जो साइकिल है उसकी पूरी वो यहां पर हमारी एज इट इज आ जाएगी, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं, फटाक से क्लिनिकल मैनिफेस्टेशंस देखते हैं। तो क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन में बात करें तो कहां कहां पे हमको इसके लक्षण दिखाई पड़ जाएंगे। रेस्पिरेटरी है ना, सांस में दिक्कत हो सकती है, ये परसेंटेज दे रखी है, इसको याद करने की जरूरत नहीं है। ये परसेंटेज का मतलब है कितने टोटल परसेंट अगर इन्फेक्टेड होते हैं तो लगभग चौदह परसेंट पेशेंट्स के अंदर रेस्पिरेटरी सिम्टम्स दिखाई पड़ते हैं। सरदर्द दिखाई पड़ा है चौदह परसेंट के अंदर, फीवर आता है चौदह परसेंट को, स्प्लेनोमेगली, स्प्लीन बड़ा हो जाएगा तीन परसेंट के अंदर, ठीक है, डायरिया हो जाता है दो लोगों में, अनीमिया पाया गया है वन परसेंट लोगों में, और एसिम्टोमेटिक है sixty six percent, sixty six percent लोग एसिम्टोमेटिक होता है। यस, ठीक है ना, मेरे साथ भी ऐसा हुआ था। मेरे को एक साल पहले malaria हुआ था और उसके बाद एक साल बाद ऑटोमेटिक मैं एकदम सेफ था, कहीं गया भी नहीं था, ठीक है, और मुझको वापस से malaria हुआ तो डॉक्टर ने बताया कि लास्ट वाला कहीं ना कहीं कुछ रह गया होगा, ऐसा मेरे साथ हो चुका है, ठीक है। तो ये इसके क्या है क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन है, यानी कि वो याद ना भी रखो, रेस्पिरेशन प्रॉब्लम हो सकती है, सरदर्द, फीवर, स्प्लीनोमेगली, डायरिया, वॉमिटिंग, एनीमिया और एसिम्टोमेटिक भी हो सकता है। क्लियर है? तो क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन ये रहेंगे। नाउ नॉन फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट, इसमें क्या करेंगे हम लोग, मच्छरदानी का इस्तेमाल करेंगे, इसको हम मॉस्किटो नेट कहते हैं, ठीक है, मच्छरदानी का इस्तेमाल हो जाएगा। Installation of window and door screen, अगर किसी के खिड़कियां जंगले खुले हैं तो वहां पे हम जाली लगा देंगे। क्या लगा देंगे? जालियां। Apply and reapply DEET, diethyl toluamide, और अप्लाई और रीअप्लाई लगाना है ना, जैसे कि जो हाथ पैर पे क्रीम वगैरह लगाते हैं, और picaridin containing insect repellent to expose skin. अगर कहीं भी मच्छरदानी की व्यवस्था नहीं है तो ये क्रीम आजकल आती है, जैसे ओडोमॉस वगैरह की जो क्रीम आती है, है ना, उनके अंदर यही केमिकल पाया जाता है, इसको शरीर पे जो हाथ पैर खुले हुए हैं वहां पे लगा करके हम लोग सो जाएंगे, जिससे कि मच्छर हमको काटेगा नहीं। Apply permethrin spray to outer garment, जो बाहर कपड़े उनमें ये डाल देंगे, स्प्रे छिड़क देंगे। स्लीपिंग बैग्स, मॉस्किटो नेट्स, ये सब इस्तेमाल करेंगे। Wear long pants and long sleeve shirt. जहां पे हमें लगता है कि मच्छर की संभावना ज्यादा है तो कोशिश करें पूरा ढक के रहें, जिससे कि आपको मच्छर ना, सीधी बात है हमें मच्छर नहीं काटना, उससे बचना है हमें। क्लियर है बातें? आगे आते हैं फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट, वेरी सिंपल, ठीक है। फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट ये भी तुम्हें याद होगा, वहीं से उठाया मैंने ये, कहां से? फार्माकोलॉजी से। देखो चीजें कितनी आसान हो गई malaria वाली, ठीक है ना। अगर तुम लोगों ने जो फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री, फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री की बात कर रहा हूं मैं, ठीक है ना, जो फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री में हम लोगों ने पढ़ा था वही उठा करके यहाँ पर रख दिया है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या, depending on type of parasite and symptoms the kind of medicine and length of therapy vary. कौन सा पैरासाइट है और क्या सिम्टम्स है उसके हिसाब से लेंथ और थेरेपी में बदलाव आ सकते हैं, और ये तमाम वो ड्रग्स हैं जो हम लोग इस्तेमाल करेंगे, ठीक है ना। बात समझ में आ गई? तो ये हमारे पास क्या हो जाएगी इसकी फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट। ये ड्रग्स ऑब्वियसली बात है, तुम लोग फर्स्ट ईयर में फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री में पढ़ चुके हो, यही सेम मैंने दिया था, वही सेम मैंने उठा के यहाँ रखा है, याद करना समझना आसान रहेगा। क्लियर है बातें? और ये चैप्टर इस तरीके से हमारा काफी आसान हो जाता है। अगर फर्स्ट ईयर की बातें याद हैं तो ये चैप्टर हमारे लिए काफी ईजी है, ठीक है। पढ़ना है, पढ़ते रहना है, बाद बाकी मेरा नंबर है, नोट्स डिस्क्रिप्शन में आ जाएगा, तुम्हारे पास मिल जाएगा। ये ऐप है जिसका तुम लोग यूज कर सकते हो, ठीक है। प्राइस का कोर्स हमारा केवल ग्यारह सौ रुपए है। और सबसे बड़ी चीज, रिवाइज करते रहें, पढ़ते रहें, बिना रिवीजन के भला नहीं होगा, क्योंकि बहुत सारे टर्म्स होते हैं जो बार बार पढ़ोगे तभी याद होंगे। क्लियर है? तो करना क्या है, पढ़ना है और रिवाइज करना है। Okay, all the best.